Hello, good morning everyone. कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज हम बनाएंगे माता रानी के लिए कुछ ड्रेसेस और लड्डू गोपाल के लिए भी। तो मेरे पास ये कुछ पुरानी लेसेस हैं, कुछ नई हैं, कुछ तो पहले रखी थी और कुछ मैं एक एक दो दो मीटर ख़रीद के लाई हूँ। और ये कपड़ा भी एक ख़रीद के लेके आई हूँ, इससे मैं बनाऊँगी मंदिर में बिछाने का कपड़ा। ये उसी नाप का है जिस नाप का मेरा मंदिर है। और ये कुछ टुकड़े हैं जो मैं दीदी के पास से लेके आई थी। मेरी दीदी जो मेरी दीदी हैं नंद, वो सिलाई का काम करती हैं, मतलब टेलर हैं। तो उनके पास ना ये बहुत सुंदर सुंदर से टुकड़े पड़े हुए थे। ये तो अस्तर हैं, तो उन्होंने मैचिंग मेरे को अस्तर भी दे दिए थे। कह रहे फिर अस्तर कहाँ लोगे आप इतने छोटे छोटे से। तो जो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, जो सूटों के बचे हुए सिल्क के टुकड़े थे उन्होंने वो दिए थे, जो साइड से बच जाते हैं। देखो एक तो ये ऑरेंज कलर का है, सिल्क है इसके, और एक ये रेड कलर का है और एक येलो कलर का है। तो येलो कलर का तो थोड़ा कम है, तो उससे तो Laddu Gopal की ड्रेस बनेगी, और रेड और ऑरेंज थोड़े ज़्यादा हैं तो इनसे माता की ड्रेस बन जाएगी। तो मैंने रेड कलर्स में से एक पीस निकाल लिया है। इसकी ये चौड़ाई है लगभग दस इंच और लंबाई मैंने ली है इसकी कपड़े की थर्टी इंच थी ये। तो थर्टी इंच में प्लेट डालेंगे तो वैसा ही उसी नाप का मैंने अस्तर काट लिया है ये इसमें से जो रेड कलर का था। इसमें मैं तीन तरफ सिलाई लगा लूँगी इस तरह। तो तीन तरफ सिलाई लगा कर हम इसको सीधा करेंगे फिर। तो देखो तीन तरफ मैं इसमें सिलाई लगा के ले आई हूँ इस तरह, और एक तरफ खुली है इसकी। यहाँ से इसको सीधा करके हम इसको प्रेस से अच्छे से सेट कर लेंगे। देखो मैंने सीधा करके बिछा लिया। तो इस तरह आप इसको अच्छे से सेट कर लें प्रेस करके। उससे होगा क्या कि इसमें प्लेट, प्लेट भरने में आसानी हो जाएगी और लेस वगैरह लगाएंगे तो झोल नहीं आएगा। इधर से हम इसको अंदर को फोल्ड करते हुए दोनों साइड से और ऊपर से इस पर सिलाई लगा दें तो इधर से भी ये बंद हो जाएगा और ऊपर से लेस आ जाएगी तो कोई ज़्यादा पता नहीं लगेगा। अब मैं इस पर दो तरह की लेस लगाऊंगी। नीचे ये मोती की रखूँगी और उसके ऊपर ये ग्रीन वाली लेस रखूँगी। ये लेस भी मुझे दीदी ने ही दी थी, तो मेरा पूरा काम ये लहंगे का दीदी की दी हुई चीज़ों से ही हो गया है। और ये लेस लगाते लगाते हम एंड तक आ गए हैं। तो इसमें आके अब यहाँ पे हम सिलाई को मोड़ देंगे और यहीं से हम इसको मोड़ के इधर से भी सिल लेंगे और फिर वापस ऊपर भी साथ के साथ सिलाई लग जाएगी। तो ये हमारा इतनी फिनिशिंग से बनेगा, ना कहीं धागा निकलेगा, ना ही मतलब उधड़ेगा, ना खिंचेगा। बड़ा अच्छा सा हमारा ये बन के तैयार होगा। तो इधर भी हम इसको अच्छे से ऐसे ही बना लेंगे। और मैं इसमें साइड में लेस लगा रही थी, लाइट चली गई है, बस एक लाइट जल रही है रूम में, लेकिन उतनी रोशनी में अंधेरा सा लग रहा है। तो अभी मैं इसमें प्लेट भर रही हूँ ऊपर, लगभग एक एक इंच की प्लेट भरनी है हमें। इस तरह ऐसा फोल्ड करते हुए देखो अब लाइट भी आ गई है और प्लेट मेरी भर चुकी है लगभग। अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसको निकालने के बाद। और चुन्नटें भरना हम सबको ही आता है, मतलब ऐसे पकड़ के थोड़ा पीछे कर देते हैं तो ऐसे चुन्नट बन जाती है। ये लहंगा तैयार हो गया। अभी हम इसको प्रेस की मदद से सेट कर लेंगे। तो अभी देख सकते हैं आप कितनी अच्छी प्लेटें भरी हुई हैं इसमें। और ये मार्केट से आप लेने जाएंगे ना तो कम से कम है ढाई सौ तीन सौ रुपये का आपको मिलेगा। और ये हमारा बिल्कुल फ्री में बनकर तैयार हो गया है। इस तरह हम इस चुन्नटों को पकड़ पकड़ के सेट कर लेंगे और उसके बाद हम इन पर प्रेस करते जाएंगे तो ये सब एक साथ सेट हो जाएंगी। लेस थोड़ी मोटी है तो लेस पे अभी सेट नहीं होंगी। मार्केट की जो आती हैं वो तो मशीन से प्रेस कर देते हैं और उनके नीचे बुकरम लगी रहती है, तो बुकरम को जैसे मोड़ते हैं वो वैसे ही रुक जाती है। ये कपड़ा है, कपड़े पर लेस है, नीचे अस्तर लगा है, लेकिन अगर इसको आप प्रेस से करेंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और अभी इसमें काम बचा है, ऊपर मैं नेफा भी लगाऊंगी, डोरी लगाऊंगी बांधने के लिए। तो आप देख सकते हैं Mata Rani ka lehenga कितना सुंदर बनकर तैयार हुआ है। और मैं इसमें साइड में भी लेस लगा दूंगी। और ये है येलो कलर का कपड़ा, इससे मैं बना रही हूँ माता का पटका, जो साइड में डालते हैं ना पटका। चुन्नी रेड कलर की बनाऊंगी और पटका बनाऊंगी येलो कलर का। और इसको मैं फिर बाद में थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी मोती वगैरह से। ये भी सिल्क का कपड़ा है, तो इसे भी मैं ऐसे ही एक कपड़े के ऊपर उल्टा रख के और ऐसे ही जैसे मैंने लहंगा किया था तीन साइड से सिल के, ऐसे ही इसको भी बना लिया है मैंने, पूरा तैयार कर लिया। और अब साइड से मैं इसको बंद कर रही हूँ। अब मैं चुन्नी बना रही हूँ। तो चुन्नी का जो कपड़ा लिया मैंने लाल वाला, वो भी इतना ही लिया है, लगभग आठ इंच की चौड़ाई है उसकी और लंबाई है पंद्रह सोलह इंच, क्योंकि ये इतना ही कपड़ा बचा था। और ये भी मैंने इस तरह सीधा करके तीन साइड सिल के सीधा करके अब मैं इसको भी प्रेस करके सेट कर लूँगी। उसके बाद इस पर लेस लगाऊंगी। अब प्रेस करनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ना फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है प्रेस करने के बाद। और ये बिल्कुल एक कोना इसका खुला हुआ है, बाकी मैंने सिल दिया था, अब इसको भी मैं सिल दूंगी। और प्रेस से सेट कर लें पहले कपड़े को, उससे पता लग जाता है कि कपड़े में झोल तो नहीं आया है कहीं। अब ये मैं इसको लेस लगा दूंगी। और लेस जब मैं लगा रही थी तो लाइट चली गई थी, तो मैंने लेस लगा दी है। और लेस इस तरह की लगाई, नीचे मोती की लगाई, उसके ऊपर मैंने येलो कलर की ये लेस लगा दी है इस पर। इसे मैं लेके आई थी मार्केट से। अब इस पर मैं लगा रही हूँ एक मोती वाली लेस और, जिससे ये थोड़ा सा और सुंदर लगे। तो ये वाली लेस भी मैं मार्केट से लेके आई हूँ, ट्वेंटी रुपये मीटर।
ये मैं एक चिपकाने वाला ग्लू लेके आई थी, मतलब इसको फेवी ग्लू, कपड़े पे चिपकने वाला ग्लू बोलते हैं। ये पंद्रह रुपए की एक कीप आती है, तो मैं ये लेके आई थी। और ये आपको जो किताबों वाली दुकान होती है ना, उन पे भी मिल जाती है आसानी से। और ये पटका है, पटके के साइडों में भी मैं लेस लगाऊंगी। और ये मेरे पास तीन फ्लावर पड़े थे, तो इन ये मैंने नीचे चिपका दिए हैं इसमें, रेड येलो ग्रीन। ये भी लेस ही है, उसी में से मैंने कट किए हैं ये। और ये जो मोती वाली लेस है, ये भी मैं जितना हिस्सा आगे आएगा ना उतना हिस्से पे मैं लेस लगा रही हूँ, जो हिस्सा पीछे की साइड रह जाएगा उस पर नहीं लगा रही हूँ। तो ये साइड साइड में मैं इस पर ऐसे ग्लू लगाते हुए इसको भी चिपका दूँगी और लगभग आधे पौने घंटे के लिए छोड़ देते हैं तो ये सेट हो जाता है बहुत अच्छे से। साथ के साथ तो सेट नहीं होता, लेकिन लगा के आप अलग सूखने के लिए रख दो तो ये सेट हो जाता है। और मैंने तो ऐसे ही बनाई है ड्रेस माता की। वैसे तो मैं ख़रीदती भी थी हर साल, लेकिन वो ना एक उसमें ही ख़राब हो जाती हैं। एक बार उनको धो दो तो वो बुकरम उनकी ऐसी चिपक चिपक के हो जाती है, तो वो फिर पहनाने में अच्छी नहीं लगती। तो मैंने सोचा अब की बार मैं खुद बनाती हूँ माता के लिए ड्रेस। और जो मैंने ये लेस साइडों में लगाई ना, उसी के मैंने मोती काट लिए हैं, ये मोती वाली है। तो कुछ तो मैंने दुपट्टे पे लगा दिए हैं मोती, और कुछ मैं लगाऊंगी अब ये इस पे लहंगे पे। तो मैं इसके लिए भी ये पहले कट कर लूँगी थोड़े से मोती इस तरह। और इस ये सिल्वर की लेस थी ना, तो मेरी कैंची भी थोड़ी सी ख़राब हो गई इसे काटने से, क्योंकि थोड़ी हार्ड कट रही थी। और ये ऐसे ही इस पर मैं पहले रख के देख लूँगी कहाँ कहाँ मुझे लगाने हैं, जहाँ जहाँ मुझे खालीपन लग रहा है लहंगे में वहाँ वहाँ मैं लगा दूँगी। वैसे तो ये बहुत सुंदर कपड़ा है सिल्क का, वीविंग का काम हो रखा है इस पर जरी से, बड़ा सुंदर लग रहा था। लेकिन फिर भी माता के कपड़े हैं, जितना ज़्यादा सजा दो उतना ही कम है। और ये कैमरे में पता नहीं आपको कैसा लग रहा है, रियल में बहुत ही सुंदर लग रहा था लहंगा। और ये जो येलो कलर का कपड़ा है, उस चार इंच तो मैंने इसकी चौड़ाई ली है, लंबाई ली है पैंतालीस इंच। तो उसने में मैं चुन्नटें भर रही हूँ, क्योंकि लड्डू गोपाल के कपड़ों में बहुत सारी चुन्नटें भरनी पड़ती हैं, तब वो गोल घूमते हैं। तो एक साइड मैंने लेस लगा ली है, ये पाँच रुपये मीटर वाली लेस है, और इसमें चुन्नटें भर के ये इस तरह मैंने बना दिया है। और ये कोटी बना दी है लड्डू गोपाल की। ये ऐसे ही एक एक इंच की पट्टी बना के वो जोड़ दिया आपस में, उनके ऊपर डोरी लगा दी है। और ये पहना इसमें भी डोरी डाल दी है कसने के लिए कमर से, तो इस ऐसे बिठा के इसे बना देंगे और ऊपर से ये ब्लाउज बना देंगे उनको।
और एक ड्रेस मैंने ये बनाई है, इनको इसमें मैंने कोटी इसी में अटैच कर दी है ताकि अलग ना रहे। ये कपड़ा तो मेरे पास बहुत दिनों से था, आया तो ये भी दीदी के पास से ही है, लेकिन कम से कम इसको तो एक डेढ़ साल हो गया मेरे पास रखा था। इसके नीचे जो सूटों में अस्तर सा नहीं लगा रहता, बिल्कुल हल्का सा रुई जैसा सा अस्तर, वो लगा हुआ है। और इस पर सोच रही हूँ मोती लगा दूँगी, देखती हूँ, पायल तो मना कर रही है कि ऐसे ही अच्छी लग रही है। ये देखो इस तरह का अस्तर लगा हुआ है इसके नीचे, रुई जैसा सा, लेकिन ये धुलने से ख़राब नहीं होगा। तो मैंने एक ड्रेस ये बनाई है कान्हा जी के लिए, और माता के लिए जैसा रेड वाला लहंगा बनाया है ऐसा ही मैंने बना लिया है ये ऑरेंज वाला लहंगा। इसकी भी मैंने इतनी लंबाई चौड़ाई ली है, इसमें मैंने गोल्डन कलर की लेस लगा दिया ऊपर भी और नीचे भी, बांधने के लिए डोरी लगा दी है। और इसका पटका बनाया, ये चुन्नी बनाई है मैंने। इसका भी कपड़ा इतना ही था, बहुत ज़्यादा कपड़ा नहीं था, लेकिन मैंने जितना भी कपड़ा था सब यूज कर लिया। और ये बनाया मैंने इसका पटका, ये मेरे पास पिंक कलर की लेस रखी थी तो ये मैंने एक पट्टी बना ली और उस पर ये पिंक कलर की लेस लगा दी है। और ये बहुत ही सुंदर लग रहा था। देखो मैंने ना ये ऐसे ही आपको पहना के दिखाया कि माता रानी जब पहनेंगी इसको। और माता रानी तो वैसे बहुत खूबसूरत हैं, कपड़ों से उनकी खूबसूरती कहाँ, वो तो खुद ही उज्ज्वला है। अब देख सकते हैं, देखो लहंगे में हल्का हल्का सा पिंक कलर है ना, देखो ऐसे डॉट डॉट से बन रहा है पिंक कलर के, इसीलिए मैंने पिंक कलर की ड्रेस लगाई है। और ये तो इत्तेफाकन मेरे पास रखी हुई मिल गई मुझे, ये तो मैं ख़रीद के भी नहीं लाई, बहुत काफ़ी दिन से है। बहुत पहले मैंने Laddu Gopal की ड्रेस बनाई थी, उसकी रखी थी। और ये वाला लहंगा तो वाकई में बहुत सुंदर लग रहा है, बिल्कुल डिजाइनर। देख सकते हैं आप, इस तरह की ये मोती की लेस मैंने इस पर चिपकाई है। और दुपट्टा कितना खूबसूरत लग रहा है इसका, ये येलो रेड का कॉम्बिनेशन हो गया दुपट्टे में, येलो पटका हो गया और माता का लहंगा ये रेड और ग्रीन, बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुआ है ये। मतलब आप मार्केट से लेने जाओ बहुत ही महंगा मिलता है। और ये लड्डू गोपाल की एक ड्रेस मैंने और बनाई है ऐसे ही, जितना चौड़ाई और लंबाई कट करी थी ना, ये वाला कपड़ा मेरे पास बचा था, इसी कपड़े में से मैंने अस्तर लगाया है येलो वाली येलो कलर वाली ड्रेस में लड्डू गोपाल की। और एक ड्रेस ये हल्की गर्मियों के लिए, मतलब हल्की नहीं, मतलब जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो ये बिना अस्तर का है, तब लड्डू गोपाल पहनेंगे इसको। और जो घर में पहनाने वाले कपड़े हैं वो अधिकतर मैं घर में ही बनाती हूँ लड्डू गोपाल के, दीदी के पास से कपड़ा ले आती हूँ तो उससे बना लेती हूँ। अभी देखो एक कपड़ा ये है, इससे भी एक ड्रेस बनाऊँगी मैं। और देखो ये ड्रेस बन के तैयार हो गई है। Laddu Gopal की ड्रेस मुश्किल से दस पंद्रह मिनट में एक बन जाती है, बहुत ईजी होता है इन्हें बनाना। और अब खुद से जब आप बनाते हैं ना, उस चीज़ की खुशी अलग ही होती है।
एक, दो, तीन, चार, चार ड्रेस लड्डू गोपाल की बनी है, देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट तो मैं हूँ नहीं। और ये वाली मैं लाई हूँ मार्केट से रेडीमेड। तो पांच ड्रेस हो गई लड्डू गोपाल की और दो ड्रेस बन गए माता की। ये ऑरेंज कलर की है। और इन्हें आप कितना भी धो लो, कितना भी प्रेस कर लो, ये ख़राब नहीं होगी क्योंकि अस्तर लगा के बनाई है। मार्केट वालियों में बुकरम लगी रहती है तो वो जल्दी ख़राब हो जाती हैं। ये चुन्नी होगी है और ये इसका पिंक कलर का दुपट्टा। ये वाला लहंगा रेड कलर का, रेड और ग्रीन कलर का, येलो कलर का दुपट्टा बनाया मैंने इसका कॉम्बिनेशन में, कंट्रास्ट में, क्योंकि इसमें भी थोड़ा थोड़ा येलो है। और ये इसका दुपट्टा हो, चुन्नी होगी है। चुन्नी पे मैंने येलो कलर की लेस लगा दी है। अब मोती की लेस भी लगाई है, मोती की लेस मैंने लहंगे पे भी लगाई है। और इन्हें बनाना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बस थोड़ा सा कपड़ा मैं दीदी के पास से कपड़े लाई थी, उन्हीं से मैंने ये बनाया है। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। मेरी मेहनत आपको अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाना और कमेंट करके बताना कि आपको कौन सी ड्रेस ज़्यादा अच्छी लगी।
मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।